सब्सक्राइब करिए JobIndex को ताकि आपको government jobs के रिगार्डिंग रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क SSB में जो एक ग्रुप टास्क है उसको आपको कैसे अप्रोच करना है और कैसे उस एग्ज़ाम को क्लियर करना है। उससे पहले सबसे इम्पोर्टेंट बात, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि जितनी सारी अच्छी अच्छी वीडियोस इसमें पड़ी हैं आप वो तो देख ही सकते हो, और कोई भी नई video regarding army, navy, air force, paramilitary या कोई भी डिफेंस मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन के रिगार्डिंग कभी कोई जॉब या कोई भी government जॉब के रिगार्डिंग कोई नोटिफिकेशन आए, आपको सबसे पहले पता चले। इस चैनल पे नए नए नोटिफिकेशन मैं डालता रहता हूँ तो आपको वो सारी चीज़ टाइम पे पता चल जाएगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं करा है। रही बात, एक डिस्क्रिप्शन पे नीचे टेलीग्राम लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक को ज्वाइन कर सकते हो जाके चैनल को, ताकि आपको कोई भी नोटिफिकेशन मिले उसका ऑफिशियल फॉर्मेट, ऑफिशियल नोटिफिकेशन वहाँ पर जाके मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। जब भी आप प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क की तैयारी करते हैं तो आपको खुद की तैयारी के साथ-साथ एक अच्छा कोऑर्डिनेशन डेवलप करना होता है ताकि आप अपने साथ वालों के साथ अच्छे से एक्टिविटीज़ कर सकें। ग्रुप टास्क में SSB में आपका पर्सनल इमेज तो देखा ही जाएगा, साथ ही साथ आप कैसे किसी को कोऑपरेट करते हो, सपोर्ट करते हो, वह भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो कभी भी किसी ग्रुप टास्क में लॉजिक के साथ आपको पार्टिसिपेट करना है और हमेशा आपको दूसरे की हेल्प करने के बारे में सोचना है और जो रिक्वायर्ड एम है, जो रिक्वायर्ड गोल है, उस गोल को कंप्लीट करना है। ये नहीं कि सिर्फ दूसरे की हेल्प करने चले गए और आगे अपना गोल भूल गए कि हमारे ग्रुप का मेन टास्क क्या था। उस टास्क के लिए भी आपको लेकर आना है। तो इससे क्या होगा, आप एक लीडर इमर्ज होकर खुद ही आ जाओगे जब आप दूसरों की हेल्प भी करोगे और आपको मेन गोल याद रहेगा। तो हमेशा खुद अकेले नहीं हर चीज़ को करना कि सिर्फ मैं करूँगा, मैं ही ये फट्टा उठाऊँगा, मैं ही रस्सी बांधूँगा, मैं ही सबसे आगे जाऊँगा। सब काम आपको खुद नहीं करना, आपको आगे किसी और को भेजना पड़ेगा। फट्टा अगर आप उठा रहे हो, पीछे सपोर्ट किसी और से लेना पड़ेगा, उनको बता के। सारा काम एक टीम वर्क है और इस सारे काम को टीम वर्क की तरह करना है। आप इधर देख सकते हो कि एक के पीछे एक यहाँ से लोग आ रहे हैं और इधर नेक्स्ट टास्क की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। तो इसके पीछे आप ये सारी वाइट लाइन देख सकते हो, जो जो वाइट लाइन कर रखी है। तो ये वाइट लाइन जो होती है, स्टार्टिंग की वाइट लाइन होती है और फिर स्टॉप की वाइट लाइन होती है। जैसे यहाँ पे देखो तो ये पीछे एक, रुको मैं क्लियर करके आपको दिखाता हूँ कि एक ये पीछे वाली स्टार्ट लाइन है जो आप देख रहे हो, फिर उसके बाद ये स्टॉप लाइन है, फिर उसके बाद यहाँ पर एक स्टार्ट लाइन आई है नेक्स्ट टास्क के लिए, और फिर यहाँ आगे चल के कहीं एक स्टॉप लाइन होगी जब ये टास्क कंप्लीट हो जाएगा। तो ऐसे करते करते आपके पास चार से पाँच इवोल्यूशंस आते हैं कि एक के बाद एक आपको वह करते रहने हैं PGD में। और इन इवोल्यूशंस को करने के लिए आपको ऐसे फट्टा मिलता है, एक रोप मिलती है, एक बल्ली मिलती है, बल्ली भी लकड़ी जैसी होती है, और एक लोड मिलता है जो आपको उठाना पड़ता है। तो ये चार चीज़ें मिलती हैं आपको, फट्टी, बल्ला, रोप और एक लोड। वो लोड आप ज़मीन में नहीं रख सकते। और साथ ही साथ ये मार्किंग आप देख रहे हो, रेड कलर की मार्किंग करी गई है, यहाँ पर भी रेड कलर की मार्किंग करी गई है, कहीं ब्लू कलर की मार्किंग करी होती है। तो जहाँ पर वाइट कलर की मार्किंग है, जैसे ये वाली मार्किंग है, ये बाहर वाला वाइट कलर की मार्किंग है, ये कोई डेंजर नहीं है। यहाँ पर आप अपना जो सपोर्टिंग मटेरियल है, सामान है, लोड है, वह भी रख सकते हो। और जहाँ पर आपको ब्लू कलर की मार्किंग दिखेगी वहाँ पर आप खुद हो सकते हो और कोई हेल्पिंग मटेरियल आप नहीं रखोगे वहाँ पर, यानी आप खुद वहाँ पर खड़े हो सकते हो ब्लू कलर की मार्किंग पे, पर कोई लोड या हेल्पिंग मटेरियल वहाँ नहीं रखोगे। जो आपकी रोप, बल्ली, ये सब आपका हेल्पिंग मटेरियल है। फिर जहाँ पर रेड कलर की लाइन हो जाती है वहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना, कोई टचिंग नहीं करनी, ना बल्ली रोप की, हेल्पिंग मटेरियल की, ना खुद आपको टच होना है। अब आप बोलोगे कि ये लड़का रेड कलर के उसके ऊपर खड़ा है, तो आप अच्छे से देखो इसके ऊपर एक वाइट कलर का पैच बना हुआ है जिसके ऊपर वो लड़का खड़ा हुआ है। तो आपको ब्लू कलर के ऊपर और वाइट कलर के ऊपर आप टच कर सकते हो और लोड सिर्फ आप वाइट कलर की चीज़ों पे टच कर सकते हो। रेड कलर पे आपको खुद भी टच नहीं होना, ना कोई हेल्पिंग मटेरियल टच करना है। तो ये आपको ध्यान रखना है। जो भी हेल्पिंग मटेरियल है उसका यूज़ कैसे करना है, अपनी टीम में कौन आगे जाएगा, ये सब प्लानिंग आपकी प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क में होती है। और ये ग्रुप टास्क जो चार होते हैं, मैंने बताया एक के बाद एक पीछे से आगे आ रहे हैं, हर level wise one two three four का लेवल बढ़ता रहता है और डिफ़िकल्टी बढ़ती रहती है। और डिफ़िकल्टी बढ़ने के साथ साथ आप कैसे उसको हैंडल करते हो, यह सब देखा जाता है प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क में आपके इन्विजिलेटर द्वारा। कभी भी ऐसी मैन पावर यूज़ नहीं करनी जो आपको लग रहा है फालतू की फर्जी मैन पावर आप यूज़ कर रहे हो, ऐसा नहीं करना है। बहुत होशियारी से, बहुत समझदारी से पूरे दिमाग को यूज़ करके आपको काम करना है। कुछ नहीं करना आपको काम। प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क में आपको एक टास्क के स्टार्टिंग पॉइंट से एंड पॉइंट तक जाना है और जो हेल्पिंग मटेरियल है उसका यूज़ करते हुए एक जगह से दूसरे जगह तक जाना है। यूज़ आप उससे पुल बनाकर करो या आप कोई लीवर वाला स्ट्रक्चर बनाओ जैसे बना रहा है, या आप ब्रिज बनाओ, या नॉर्मल आप एक के ऊपर एक रखकर उसको बना सकते हो। और इसके बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो कमेंट करके बताइए, मैं एक डिटेल्ड वीडियो बताऊंगा आपकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। ध्यान रखना, कभी कोई इवोल्यूशन अगर आप कर रहे हो, कोई एक्टिविटी कर रहे हो, उसके स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट के बीच में आपसे अगर कोई गलती हो गई तो वापस आपको वो पूरा इवोल्यूशन करना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपके नेगेटिव मार्क्स हो जाएंगे। और यह चीज़ आपका जो वहाँ पर एसेसर है वह देख रहा है और वह नोट डाउन कर रहा है। तो ध्यान रखना, कभी भी कोई गलत काम मत करना। अगर कभी आपसे कोई गलती हो जाती है तो उसको एक्सेप्ट करके वापस फिर से शुरू कर देना। ये जो PGT टास्क होता है यह टाइम बेस्ड टास्क होता है। आपको एक टाइम दिया जाता है 20 मिनट का, 25 मिनट का, जब आपको स्टार्टिंग से लास्ट तक के सारे एवोल्यूशन करने होते हैं। और अच्छी डिटेल्स अगर आपको इसके बारे में चाहिए तो आप मेरे को बताइए कमेंट करके, मैं आपके लिए और अच्छे से इसको बताऊंगा। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें।